शिक्षा और संस्कृति की आवाज़ जानी पहचानी उत्तराखण्ड मुक्त विश्वविद्यालय आपके लिए लेकर आया है 91.2 एफएम पर हेलो हल्द्वानी। हेलो हल्द्वानी एक सामुदायिक रेडियो है जिसे कि आप 91.2 मेगाहर्ट्ज़ की फ्रीक्वेंसी पर सुन पाते हैं और इस रेडियो को उत्तराखण्ड मुक्त विश्वविद्यालय संचालित करता है। इस रेडियो पर हम समुदाय और समाज की जागरूकता से जुड़े कार्यक्रम भी लेकर आते रहते हैं और हमारे युवा भी समाज का हिस्सा हैं। समाज का हिस्सा इन युवाओं के लिए ही ये कार्यक्रम है, क्योंकि आज है विश्व युवा कौशल दिवस और इस मौके पर यह कार्यक्रम आपके लिए लेकर आ रही हैं डॉक्टर दीपिका वर्मा, जो कि उत्तराखण्ड मुक्त विश्वविद्यालय के गृह विज्ञान विभाग से जुड़ी हुई हैं।
युवा वही है जो समाज को नई शक्ति, स्फूर्ति और नई दिशा देता है और कौशल युवाओं को सबल बनाता है भविष्य संवारने के लिए। उत्तराखण्ड मुक्त विश्वविद्यालय के सामुदायिक रेडियो हेलो हल्द्वानी के सभी श्रोताओं को मेरा नमस्कार। मैं दीपिका वर्मा उत्तराखण्ड मुक्त विश्वविद्यालय के गृह विज्ञान विभाग में कार्यरत हूँ। हम हर साल 15 जुलाई को विश्व युवा कौशल दिवस यानी World Youth Skills Day मनाते हैं। तो आज मैं एक छोटा सा प्रयास करूँगी कि आप सब जान पाएँ कि विश्व युवा कौशल दिवस का क्या इतिहास है। आज हम बात करेंगे युवाओं की और उनके कौशल की। सबसे पहले 18 दिसंबर 2014 को संयुक्त राष्ट्र सभा ने एक प्रस्ताव पारित कर 15 जुलाई को विश्व युवा कौशल दिवस के रूप में नामित किया था। यह दिवस इंचियोन घोषणा यानी एजुकेशन 2030 की स्थापना को भी चिन्हित करता है, जो सतत विकास लक्ष्य चार का एक हिस्सा है, क्योंकि यह मिशन तकनीकी एवं व्यावसायिक कौशल पर ध्यान केंद्रित करता है, जो हमारे युवाओं के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर हम इसके उद्देश्य की बात करें तो इस दिन का उद्देश्य है युवाओं को रोज़गार और उद्यमिता के लिए ज़रूरी कौशलों से युक्त करना। शायद आपके मन में भी प्रश्न होगा कि ये दिन कैसे मनाते हैं, तो आपको मैं बताना चाहूँगी कि इस दिन को मनाने के लिए दुनिया भर में मनाए जाने वाले कार्यक्रमों में युवाओं को कई तरह की शैक्षणिक संस्थाओं, कंपनीज, नीति निर्माताओं व अन्य विकास के भागीदारों के साथ बातचीत का स्थान प्रदान किया जाता है। यह दिन अवसर देता है युवाओं को संवाद का कि वे जो भी प्रशिक्षण संस्थाएँ हैं, व्यावसायिक संस्थाएँ हैं, उनसे सवाल कर सके और अपने लिए नए अवसर खोज सके। विश्व युवा कौशल दिवस एक मौका देता है कि हमारे युवा सजग हो अपने अधिकारों के लिए और अपने कौशलों के लिए। कई युवा आपने देखे होंगे जो हमारे समाज में होते हैं, उन्हें पता होता है कि भविष्य में उन्हें क्या करना है। इसके साथ साथ वे अपने हुनर को यानी कौशल को भी पहचानते हैं।
आपने देखा होगा कि कई सारे युवा होते हैं जिन्हें पता होता है कि भविष्य में उन्हें क्या करना है और उसके साथ साथ वे अपने हुनर को यानी कौशल को भी पहचानते हैं। लेकिन आजकल ये भी देखा जाता है कि कुछ ऐसे भी युवा हैं जिन्हें अपने हुनर यानी कौशल का पता भी नहीं होता है, कोई पहचान नहीं होती है। जो भी काम वो शुरू करते हैं उसमें लग जाते हैं या बिना सोचे समझे भी कोई काम शुरू कर देते हैं। तो देखा जाता है कि एक भ्रम की स्थिति उनमें बनी रहती है कि कैसे आगे बढ़ना है, किस दिशा में आगे बढ़ना है और हमें भविष्य में क्या करना है। और कई युवा तो ऐसे होते हैं जिनका अधिकतर समय सोशल नेटवर्किंग साइट्स, मोबाइल या घूमने में ही बीत जाता है। तो ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है हमारे समाज की युवा शक्ति आगे बढ़े और अपने लिए, अपने कौशल विकास के लिए बहुत ज़्यादा गंभीर बने। क्योंकि अगर समाज का युवा अपने हितों, अधिकारों व अपने लक्ष्य को लेकर आगे बढ़ेगा तो हमारा समाज और देश भी आगे बढ़ेगा। ऐसा नहीं है कि हमारे देश में रोज़गार की कमी है या फिर सरकार द्वारा कुछ ऐसे कदम नहीं उठाए जा रहे हैं। युवा कौशल के लिए कई सारे कदम भी भारत सरकार द्वारा उठाए गए हैं। जैसे आपने देखे होंगे कि जो आईटीआई यानी जो औद्योगिक प्रशिक्षण केंद्र होते हैं, तो जैसे 1950 में इसकी शुरुआत की गई थी और इसका मुख्य उद्देश्य है कि जो युवा होते हैं उन्हें कई तरह के उपयुक्त कौशल प्रदान किए जाएँ। इसके अलावा मैं कुछ और योजनाओं के बारे में बताना चाहती हूँ, जैसे प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना, जिसकी शुरुआत 2015 में की गई थी और इसका उद्देश्य है भारत के युवाओं को बिना किसी फीस के कौशल प्रशिक्षण प्रदान करना। इसके अलावा 2015 में राष्ट्रीय कैरियर सेवा परियोजना भी शुरू की गई। स्मार्ट यानी कौशल प्रबंधन और प्रशिक्षण केंद्र प्रत्यायन भी है, जो प्रशिक्षण केंद्रों के प्रत्यायन, ग्रेडिंग और संबद्धता व निरंतर निगरानी के लिए एक सिंगल विंडो सिस्टम प्रदान करते हैं, जो पूरा आईटी एप्लीकेशन पर निर्भर है। तो कई ऐसे युवा होते हैं जिनके पास कौशल है तो असीम यानी आत्मनिर्भर कुशल कर्मचारी नियोक्ता मानचित्रण उनको आजीविका के अवसर खोजने में भी मदद करता है। ऐसे कई सारे अन्य कार्यक्रम हैं जो युवाओं के कौशल से संबंधित हैं, जिनकी जानकारी आप सबको गृह विज्ञान विभाग द्वारा आगामी चर्चाओं में दी जाएगी। हमारे युवाओं में अलग अलग प्रकार के कौशल होते हैं, जैसे कोई लकड़ी की कारीगरी अच्छी करता है, कोई अच्छा बुनकर होता है, कोई अच्छी मिट्टी के बर्तन बनाता है, कोई लेखन अच्छा है करता है, कोई वक्ता बहुत अच्छा है, कोई लिखावट बहुत अच्छा करता है। कई प्रकार के युवा सजावट में दक्ष होते हैं, खाना बनाने में दक्ष होते हैं और कई भी ऐसे क्षेत्र होते हैं, बस ज़रूरत है अपने हुनर को, अपने कौशल को पहचानने और अवसर खोजने की। और ये जान सके हमारे युवा की जो लक्ष्य का वास्तविकरण है, जो इम्प्लीमेंटेशन है, वो कैसे होना है। तो हमें ध्यान केंद्रित करना है स्किलिंग, रीस्किलिंग और अपस्किलिंग पर, ताकि कौशल विकास का आधार बने।
तो आप सबको विश्व युवा कौशल दिवस की शुभकामनाएँ। कुछ पंक्तियों के साथ मैं अपनी ये चर्चा को विराम देना चाहूँगी। युवा शक्ति आगे आओ, पहचानो अपने ध्येय को, ना रुको ना झुको, साथ लिए पहचान को। कौशल तुम्हारी पहचान है, ना भूलो इसको तुम, बाधाओं को दूर करो, चित्त को करो सबल तुम। एक दिन आएगा, पहचान मिलेगी जहान से, लक्ष्य निर्धारण करो तुम, मिलेगी खुशी आत्मसम्मान से। धन्यवाद।